Good morning children, welcome to your Hindi class. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अपने हिंदी लिटरेचर में पाट 6, जो कि हमारी हिंदी लिटरेचर की बुक चहक में page number 33 पर मिलता है. तो ओ की मात्रा हम पढ़ेंगे, जैसे म म म में ओ की मात्रा लगा दी, म, च, च में ओ की मात्रा लगा दी, च, त, त में ओ की मात्रा लगा दी, तो बनता है. तो बच्चों, ये ओ की मात्रा है हमारी और ये इस तरह से लगाई जाती है. अब हम इस मातरा के कुछ शब्द लिखेंगे, ओकिये, हम लिखेंगे शा, शा पे ओ की मातरा, शोर, शा, शा पे ओ की मातरा, सोना, सोना, ना आ पे ओ की मातरा ओ ले टा पे ओ की मातरा टो पी ज ज पे ओ की मातरा जो कर जो कर क त पे ओ की मातरा टूरी का तोरी का पे ओ की मातरा कोमल कोमल म न न पे ओ की मातरा नो हर म नो हर ट ए टे ली फ फ पे ओ की मातरा फोन टेली फोन और अख र र पे ओ की मातरा रोट अख रोट तो बच्चो अब हम अपनी बुक में से ओ की मातरा के शब्द पढ़ेंगे म मा पे ओ की मातरा मोर जैसे कि आप ये picture देख रहे हैं त ट पे O की मात्रा तो पी त त सब्रेट की ना मापे O की मात्रा मोतर जैसे कि आप यहां देख रहे हैं एक मोतर की picture बनी हुई है अब हम इसके नीचे जो words दिये हुए हैं ओकी मात्रा के, इनको रीड करेंगे, क, का पे ओकी मात्रा कोट, कोट, म, मा पे ओकी मात्रा मोटा, मोटा, ल, ल, पे ओकी मात्रा लोटा, लोटा, च, च, पे ओकी मात्रा चोट, चोट, क, का पे ओकी मात्रा कोयल, कोयल, बब आपेओं की मातरा बोतल कटट आपेओं की मातरा टोरी समम आपेओं की मातरा मोसा तो बच्चों अब इसी में आगे हमारी ये कविता दी हुई है होली जिसको की हम अब पढ़ेंगे जैसे की आप इस पिक्चर में देख रहे हो की बच्चे हैं वो होली खेल रहे हैं और आप सभी को पता है की हमारे यहां होली का प्रमुक तेवार होता है हमारे देश में और इसको बहुत ही धूम धाम से मनाया जाता है तो सब और खास करकी बच्चे जो होते हैं वो इस तहवार में बहुत ही मस्ती करते हैं चलिए अब हम अपनी पोयम को शुरू करते हैं होली है भाई होली है आई बच्चों की टोली है धोल बजाओ होली है गाना गाओ होली है जैसे कि आप सब को पता है कि होली में बच्चे क्या करते हैं तोली बना लेते हैं और तोली बना कर हो क्या करते हैं बड़े खुश होते हैं मस्ती करते हैं एक दूसरे को रंग लगाते हैं, गाना गाते हैं, और खूब मस्ती करते हैं, खूब इंजॉय करते हैं, ठीके न, और वो ढोल भी बजाते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, कि बच्चे खूब मस्ती कर रहे हैं, आगे, गुजिया खाओ होली है, समोसे खाओ हो इसको की हम लोग खाते हैं और खुब मस्ती करते हैं एक दूसरे के रंग लगाते हैं तो आगे इसमें यही देखेंगे हम रंग लगाओ होली है बुरा नमानो होली है और जब हम किसी के रंग लगाते हैं तो हम कहते हैं न होली पर कि बुरा नमानो होली है तो वही चीज हम द देख रहे हैं बच्चे दूसरे के रंग लगा रहे हैं और खूब मस्ती कर रहे हैं आगे देखते हैं खुशी मनाओ होली है होली है भाई होली है और बच्चे जो हो हैं इस पिक्चर में आप देख सकते हो कि बच्चे खुशी मना रहे हैं बहुत खुश हो रहे हैं कोई रोत को आपको समझ में आई होगी और आपने इसको इंजॉय किया होगा तो बच्चो अब जो ओकी मातरा हमने अभी पढ़ी थी बुक में अब यह हम कौपी का कुछ काम करेंगे यहां पर और यह वाला जो काम है आपको अपनी हिंदी लेटरेचर की कौपी नंबर 4 में करना है तो हमारा सबसे पहला जो काम हमें करना है वो है कठिन शब्द तो कठिन शब्द हम रीद करेंगे बा बा पे ओकी मातरा बोतल धा धा पे ओकी मातरा धोल धोल मा मा पे ओकी मातरा मोर मोर हा पे ओकी मातरा होली होली टा ता पे ओकी मातरा टोपी टोपी भा भा पे ओकी मात्रा भोजन भोजन स मा मा पे ओकी मात्रा मोसा समोसा त ता पे ओकी मात्रा तोता तोता क त ता पे ओकी मात्रा तोरी कटोरी खर गापेओ की मातरा गोश, सर रा पेओ की मातरा रोवर, सरोवर, अखर रा पेओ की मातरा रोट, अखरोट ये हमारे वर्ड्स हैं, जो हमारे कठिन शब्द हैं, ओके? तो बच्चो हमारी सेकंड एक्सरसाइज है खाली स्थान भरो तो आब हम खाली स्थान भरो करेंगे जैसा कि हमने अपनी कविता में पढ़ा है उसी से संबंदित ही है हमारे खाली स्थान है तो फर्स्ट है हमारा बच्चो की डैश आई क्या आई थी बच्चों की? बच्चों की टटपे ओ की मातरा टोली बच्चों की टोली आई ठीक है? नमबर टू डैश पर रंग लगाओ किस पर रंग लगाते हैं हम? कौन सा तहवार है, जो हमारा रंगों का तहवार कहलाता है? होली तो यहाँ पर क्या आएगा होली हाँ पे ओ की मातर हो ली होली पर रंग लगाओ ठीक है नमबर थ्री डैश बजाकर खुशी मनाओ और बच्चे क्या बजाकर खुशी मनाते हैं होली के तहवार पर धोल बजाकर तो हमारा यहाँ पर क्या आएगा धर धापे ओ की मातरा धोल धोल बजा कर खुशी मनाओ नमबर फोर गुजिया खाओ डैश खाओ क्या क्या खाया था बच्चों ने होली पर जो हमारी कविता थी उसमें हमने पढ़ा था तो बच्चों ने क्या क्या खाया था गुजिया खायी थी और समोसा खाया था दो चीज़ खाई थी ना उसमें बताई थी तो यहाँ पर हमारा आएगा समोसा स म मापेओ की मातरा मोसा समोसा तो हमारा sentence हो जाएगा गुजिया खाओ समोसा खाओ next है गाना गाओ डैश है क्यों गाना गा रहे थे वो? है बच्चों गाना क्यों गा रहे थे वो? वो इसलिए गाना गा रहे थे क्योंकि होली का तो हार है है ना तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा गाना गाओ ह हाँ पर ओ की मातर होली होली गाना गाओ होली है ठीक है? next है हमारा गोलू ने डैश बजाई क्या बजाई गोलू ने धोलक बजाई धापे ओ की मातरा धोलक धोलक बजाई जी के हैं अब हमारी next exercise third exercise सही मातरा लगाओ अब ये कुछ words हैं जिसमें dash दे रखे हैं और इन से हमें o की मातरा लगाकर इन words को सही बनाना है तो बचो हमारा first word है मटा तो यहां dash लगा हुआ है तो dash में हम क्या करेंगे मा पर o की मातरा लगाएंगे मोटा तो हमारे ये word क्या बन जाएगा ये हमारा मोटा शब्द बन जा दूसरा र-T तो डैश में हम क्या लगाएंगे ओ की मात्रा लगाएंगे र-र पर ओ की मात्रा रो-t तो हमारा शब्दो गया रोती फिर हमारा नेक्स्ट है तो ता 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 पर यह डैश लगाएंगे तो हम ओ प्रोता फिर है समसा तो यहां पर कहां लगेगी ओकी मातरा मा पर लगेगी डैश यहां पर है तो सम मा पर ओकी मातरा मूसा समूसा फिर है कट तो यहां क का पर ओकी मातरा कोट फिर है दपहर तो यहां डैश लगावा है तो किस पर लगेगी दा पर लगेगी दा पर ओकी मातरा दोपहर और फिर है अखली तो यहां पर हमारा डैश है तो यहाँ आ पर ओ की मातरा तो बन जाएगा ओ ख ली ओ ख ली तो इस तरह से यह हमारे वर्ड जो हैं वो complete हो गए हैं यह शब्द हमारे जैसे मोटा, रोटी, तोता, समोसा, कोट, दोपहर, ओखली ठीके बच्चों तो यह वाला काम आपको अपनी कॉपी नंबर 4 में करना है ठीके हैं ओके बाई बाई